नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और आज के video में Parasitology की कुछ इंट्रोडक्टरी टर्म्स जो हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। आप कंप्यूटर स्क्रीन पे देख रहे हैं कुछ एक बेसिक टर्म्स जो हैं वो मैंने लिखी हैं, उन्हीं को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, Parasitology को अगर आपने समझना है तो उसके बेसिक्स क्लियर होना बहुत ज़रूरी है, और इसी video में हम ये क्लियर करने की कोशिश करेंगे जो बेसिक टर्म्स होती हैं Parasitology में वो क्या-क्या होती हैं और उनके क्या मीनिंग्स रहते हैं। तो चलिए बिना देरी किए video शुरू करते हैं। तो टॉपिक के टाइटल से शुरुआत करते हैं। टॉपिक का टाइटल रहेगा हमारा Parasitology बेसिक टर्म्स या की टर्म्स मैं इसे कहूँगा। तो Parasitology ये हमारा टॉपिक है। देखिए, इसका लिटरली जो मीनिंग रहता है वो स्टडी ऑफ पैरासाइट्स रहता है। तो इसमें कुछ एक टर्म्स होंगी जिनको मैं की टर्म्स, आप देख रहे हैं मैंने लिखा है की टर्म्स, या इसको मैं इंट्रोडक्शन भी कह सकता हूँ ऑफ Parasitology। अब Parasitology के बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। Parasitology means study of parasites. अब पैरासाइट्स क्या होते हैं वो भी हमें समझना ज़रूरी है। पैरासाइट्स किस तरह के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लेकिन उससे पहले जो मैंने आपको अभी समझाया है उसको क्लियर अपने माइंड में आप कर लीजिए कि parasitology is the study of parasites. अब इसमें नेक्स्ट चलते हैं हम कि हमारा Parasitology में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं। तो Parasitology की अगर मैं बात करूं तो उसमें अलग-अलग तरह के पैरासाइट्स आएंगे। तो अगर सर्कल में रिप्रेजेंट किया है मैंने, इसमें जो डॉट्स हैं उनको आप इस तरह से समझिए कि अलग-अलग जो पैरासाइट्स हैं उनको हमने स्टडी करना है। जिसका एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल है मलेरिया पैरासाइट्स। तो मलेरिया क्या है, वो बैक्टीरियल डिजीज़ नहीं है, ये एक पैरासाइटिक डिजीज़ है। नेक्स्ट, ट्राइपेनोसोमा भी एक ऑर्गेनिज्म है जो पैरासाइट्स की कैटेगरी में आता है, and so on and so forth. अब नेक्स्ट आते हैं Parasitology को अगर समझना है तो उसमें की टर्म्स जो हैं उनको समझना बहुत ज़रूरी है। Parasitology में पैरासाइट्स का सबसे पहले जिक्र आता है, तो पैरासाइट्स क्या होते हैं, किन्हें हम पैरासाइट्स कह सकते हैं? तो पैरासाइट्स वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे ओ आर जी लिखा, ऑर्गेनिजम्स वो होते हैं जो काउज करते हैं पैरासिटिक इन्फेक्शन। पैरासिटिक डिजीजेज जो होती हैं जिनकी वजह से होती हैं उनको हम पैरासाइट्स कहते हैं। तो पैरासाइट्स वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो पैरासिटिक डिजीज काउज करते हैं। इसमें जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ कि बेसिक टर्म्स हम पढ़ रहे हैं, एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट्स की डिफरेंट कैटेगरीज आ जाती है। एक्टो यानी बाहर, आउटसाइड या सरफेस के ऊपर, इस तरह से हम इसको समझने की कोशिश कर सकते हैं। एंडो यानी inside, inside the body, inside the cell. तो parasites living outside the host body और सरफेस के ऊपर होते हैं, अलग अलग तरह के आपने पैरासाइट्स के बारे में सुना होगा, पेस्ट के बारे में सुना होगा, तो वो इस कैटेगरी में आते हैं। नेक्स्ट है एंडोपैरासाइट। एंडोपैरासाइट ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बॉडी के इनसाइड सेल्स के अंदर, बॉडी के अंदर रहते हैं, उनको हम एंडोपैरासाइट्स कहते हैं। तो देखिए बहुत ही ईजी है समझना अगर आपको टर्म्स जो है क्लियर हो जाती हैं पैरासाइटोलॉजी की, तो आप जब पैरासाइट्स के बारे में पढ़ते हैं तो उस वक्त अगर किसी पैरासाइट का रेफरेंस दूँ मैं तो आप एकदम से समझ जाएंगे कि व्हाट इज़ एक्टो और व्हाट इज़ एंडो। तो ह्यूमन बॉडी को अगर हम लेके चलें एज एन एग्जांपल, तो देखिए यहाँ पे ह्यूमन बॉडी की इलस्ट्रेशन मैंने कोशिश की है बनाने की, आ, उतनी अच्छी तो नहीं बनी है लेकिन I think you can recognise. तो इसमें जो अलग अलग ऑर्गेनिजम्स इनसाइड द बॉडी है, अगर पैरासाइट बॉडी के अंदर है तो हम उसे एंडोपैरासाइट कहेंगे। तो रेड कलर में आप देख रहे हैं, if parasite is inside we will call it as a endoparasite. इसको सर्कल में मैंने कर दिया है। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल नहीं डिस्कस कर रहे हैं हम, we are not discussing the examples. Yellow colour में देखिए पैरासाइट आउटसाइड द बॉडी है, ये सरफेस के ऊपर है, सो उसको, उसके केस में हम इसको एक्टोपैरासाइट कहेंगे। तो नेक्स्ट स्टेज आ जाती है आपकी एक्टोपैरासाइट की। अब आगे चलें तो होस्ट के बारे में भी हमें यहाँ पे जानना ज़रूरी है। होस्ट क्या होता है, होस्ट और पैरासिटिक का जो इंटर रिलेशनशिप है वो कितनी इंपॉर्टेंट रहती है। होस्ट वो ऑर्गेनिज्म है, host is that organism which provides the benefit. Parasite को कहीं तो रहना है, उसको न्यूट्रिएंट्स चाहिए, तो वो न्यूट्रिएंट्स कहाँ से मिलेंगे? होस्ट में। तो वो ऑर्गेनिज्म जहाँ पैरासाइट रहता है उसको हम होस्ट कहेंगे। और पैरासाइट किसे कहेंगे? पैरासाइट वो ऑर्गेनिज्म है जो होस्ट से न्यूट्रिशन एक्वायर करता है। तो इस रिलेशनशिप को हम Parasitism भी कहते हैं। इसमें क्या रहता है कि only one organism is getting benefit from the other organism. एक ही डायरेक्शन में बेनिफिट फ्लो हो रहा है, दूसरी डायरेक्शन में बेनिफिट नहीं हो रहा है। एक ही डायरेक्शन में हार्मफुलनेस फ्लो हो रही है, दूसरे डायरेक्शन में हार्मफुलनेस नहीं फ्लो हो रही है। ये मेन फीचर रहता है पैरासिटिक डिजीजेस का, पैरासिटिक इन्फेक्शंस का या होस्ट पैरासाइट रिलेशनशिप का। तो यहाँ पे ये बातें समझनी ज़रूरी हैं। बेसिक्स, थोड़ी सी बेसिक हमने यहाँ पे समझने की कोशिश की और पैरासाइटोलॉजी हमने देखिए रिवाइज कर लेते हैं एक बारी। तो हमने क्या समझा कि की टर्म्स क्या रहती हैं इसमें, स्पेसिफिकली तीन टर्म्स के बारे में हमने यहाँ पे डिस्कस किया। पहली तो पैरासाइट, होस्ट के बारे में भी जाना हमने, एक्टो एंडो पैरासाइट के बारे में जाना कि पैरासाइट जो बॉडी के आउटसाइड या सरफेस के ऊपर रहते हैं उनको हम एक्टो कह सकते हैं, एंडो मीन्स बॉडी के अंदर रहने वाले पैरासाइट्स को, और होस्ट किसे कहते हैं? होस्ट वो ऑर्गेनिज्म है जो न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है।
पैरासाइट्स वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो न्यूट्रिशन लेते हैं और इन रिटर्न कुछ नहीं देते। तो ये कुछ एक इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको समझनी ज़रूरी हैं। इसी तरह के और भी, इसी तरह के और भी कॉन्सेप्ट्स हैं, इसी तरह की और भी टर्म्स हैं जो हम अगले video में समझेंगे और उम्मीद करूंगा कि आपको पैरासाइटोलॉजी थोड़ी बहुत क्लियर होनी शुरू हो जाएगी। और आगे जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट पैरासाइट्स हैं जो हमने कवर करने हैं, पैरासाइटोलॉजी को कवर करना है। तो अगर आपको पैरासाइटोलॉजी में इंटरेस्ट है, आप पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर बने रहिएगा चैनल में। और अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो चैनल का पार्ट बने, सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए मिलेंगे अगले video में।